नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम शेफ धीरज है। उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। किसी ने मुझसे क्वेश्चन पूछा था कि आपका USP क्या है, आपके प्रोग्राम्स, मेंटरशिप प्रोग्राम, आपके cloud kitchen, restaurant, food truck के कोर्सेज़ की USP क्या है, आप हमें बताइए। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को अपने प्रोग्राम्स और अपनी USP के बारे में कुछ बातें बताता हूँ। बाकी आप लोगों के ऊपर है, लेना नहीं लेना वो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। जब भी हम लोग अपना जो फूड स्टार्टअप करने की सोचते हैं तो जब जो सबसे पहले हमारे पर जो मेजर डिफ़िकल्टीज आती है वो आती है हमें मैन पावर की। आप लोगों ने देखा होगा मेरा चैनल स्टूडेंट्स लोग देखते हैं, जो ऑलरेडी इस इंडस्ट्री के शेफ़ लोग हैं वो देखते हैं। तो मेरा इंडस्ट्री में ऑलरेडी एक अच्छा सा आप बोल सकते हैं नाम है, क्योंकि मैं 2004 का पास आउट हूँ, लगभग 15 सालों से ज़्यादा मुझे इस इंडस्ट्री में हो चुका है। तो लोग मुझे जानते हैं। आप मैं जो भी अपनी वैकेंसीज पोस्ट करता हूँ तो लोग उस पर इंटरेस्ट दिखाते हैं और मैं डायरेक्ट वहाँ पर ऑनर्स के नंबर डालता हूँ, मैं कभी भी अपना नंबर नहीं डालता हूँ। तो यहाँ पर जो आपकी जो मैन पावर की जो प्रॉब्लम है वो उसका भी आप लोगों को सोल्यूशन मिल जाता है। दूसरा, यहाँ पे जब भी आप किसी एक कंसल्टेंट को भी हायर करते हैं तो कंसल्टेंट भी आपका वहाँ पे अपना 1 महीने, 1.5 महीने, 2 महीने देके आपके लिए सेटअप करके चला जाता है, पर वहीं आपको बाद में सेम वही डिफ़िकल्टी फेस करनी होती है, क्योंकि आपको नहीं मालूम होता कॉस्टिंग के बारे में, आपको नहीं मालूम होता SOPs के बारे में, आपको नहीं मालूम होता है कि डेली ऑपरेशंस क्या होते हैं। तो यही सारी चीज़ें मैं अपने मेंटरशिप प्रोग्राम में सिखाता हूँ। और यहाँ पर क्लासेज वो पर्सनलाइज्ड क्लासेज होती हैं, मैं 1-to-1 video call या ऑडियो कॉल के थ्रू सिखाता हूँ ये सारी की सारी कॉस्टिंग्स वगैरह निकालना, ताकि बाद में ऑनर्स को कोई भी दिक्कत ना हो। तो जो भी उसके ऑपरेशंस होते हैं वो उनको आसानी से पहले ही सीख जाते हैं। तीसरा, यहाँ पे जो बात आती है हमारे इन्वेस्टमेंट की बात आती है, और जो मेजर चंक होता है हमारा शुरू में इन्वेस्टमेंट का, वो लगता है हमारे इक्विपमेंट्स में लेके या फिर हमारे इंटीरियर्स को लेके। तो यही सारी चीज़ें हम लोग उनके लिए कॉन्सेप्ट डिज़ाइन कर देते हैं, क्योंकि कस्टमर को हमेशा लगता है कि वो सही बोल रहा है, पर एक्चुअल में जब वो एक प्रॉपर तरीके से उसे समझाया जाता है तब उसे समझ आता है कि भाई मेरा जो कॉन्सेप्ट है वो चलेगा या नहीं चलेगा। तो यही सारी चीज़ें अगर हम एक तरीके से कॉस्ट वाइज हम लोग निकालने की कोशिश करते हैं, और यही सारी चीज़ें मेरे जो प्रोग्राम्स के अंदर सिखाई जाती है। और यहाँ पे आप लोग सारी की सारी चीज़ें पर्सनलाइज तरीके से सीखते हो, आप लोग इसे एक पर्सनलाइज क्लासेस भी बोल सकते हो। तो आपकी मैन पावर की, आपकी इन्वेस्टमेंट की और आपके डेली ऑपरेशंस कैसे रन होंगे, वो सारी की सारी चीज़ें आपको यहाँ पे सिखा दी जाती है। इसके अलावा आपको वेंडर्स के बारे में, चाहे सॉफ्टवेयर के हो गए, चाहे आपके इक्विपमेंट्स के हो गए, या फिर आप लगा लीजिए आपके जो ये डेली रॉ मटेरियल आता है उनके लिए उनकी भी आपको गाइडलाइन दी जाती है कि कैसे आपको उनसे डील करना है, कैसे आपको उनको हैंडल करना है। तो ये सारी चीज़ें आपको सिखाई जाती है। अगर आप इन्हें प्रॉपरली समझ पाते हो और जब आप एक्चुअली में आप लोग स्टार्ट करते हो, आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलती है और आप अपने बिजनेस को एक प्रॉफिटेबल तरीके से आगे ले जा पाते हो। वहीं अभी मार्केट में आप देखोगे कई सारे ऐसे लोग भी हैं जो कि F&B food and beverages industry से बिलोंग भी नहीं करते, वो अपने कोर्सेज बेचते हैं। अब वहीं ऐसे लोग जो इनके कोर्सेज लेते हैं उसके बाद मेरे लगभग ऐसे मेरे पास कम से कम 15 से 20 लोग हैं जिन्होंने उनके कोर्सेज लिए, रिकॉर्डेड वीडियोस ली, उसके बाद उनको एक ग्रुप में आपको डाल दिया जाता है, व्हाट्सएप ग्रुप इन लोगों के होते हैं। वहाँ पे आप लोगों को सिर्फ कुछ नहीं होता क्योंकि उनको खुद ही नहीं मालूम है। वहाँ पे जो भी लोग आए हैं सीखने आए हैं और जो उनको सिखा रहा है वो खुद ही इस इंडस्ट्री का नहीं है। तो यही सारी चीज़ें होती हैं, क्योंकि स्टार्टअप करना बहुत आसान है, आप पैसा लाते हो, खोल के लगा देते हो और कुछ समय के बाद उसे बंद करके बैठ जाते हो क्योंकि आप उसको प्रॉपर चला नहीं पा रहे। तो यही मेरा USP है। आपको मैन पावर की, आपको ऑपरेशंस के बारे में ये सारी की सारी जानकारियाँ मिल जाती है। आप मेरा कोर्स ना लेके बाकी लोगों का भी कोर्स ले सकते हैं, बहुत अच्छे, मुझसे भी अच्छे अच्छे लोग यहाँ पे इंडस्ट्री में बैठे हैं, आप लोग उनको भी प्रेफरेंस दे सकते हैं। बाकी अगर आप चाहें तो मुझे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरे व्हाट्सअप का नंबर नीचे मिल जाएगा। और कुछ भी क्वेश्चन हो, कमेंट हो, तब भी आप मुझे लिख दीजिएगा, मैं आंसर देने की पूरी कोशिश करूँगा। फिर मिलता है एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।